नमस्कार, मैं पूनम दांगर और आप देख रहे हैं एएमबी नेटवर्क। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2028 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन यानी सीओपी 33 की मेजबानी भारत में करने का शुक्रवार को प्रस्ताव रखा और लोगों की भागीदारी के माध्यम से कार्बन सिंक बनाने पर केंद्रित ग्रीन क्रेडिट पहल की शुरुआत की। दुबई में संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन के दौरान राष्ट्राध्यक्षों और शासनाध्यक्षों को संबंधित कर, संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत ने विकास और पर्यावरण संरक्षण के बीच संतुलन बनाकर दुनिया के सामने बेहतरीन उदाहरण पेश किया है। पीएम ने कहा कि भारत दुनिया के उन कुछ देशों में से एक है जो तापमान को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर अपने निर्धारित योगदान या राष्ट्रीय योजनाओं को हासिल करने की राह पर है। PM modi ने अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के एक अध्ययन का हवाला देते हुए कहा कि ये दृष्टिकोण कार्बन उत्सर्जन को 2 अरब टन तक कम कर सकता है। PM modi ने कहा कि सभी के हितों की रक्षा की जानी चाहिए और जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई में सभी की भागीदारी जरूरी है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुबई में हुए COP28 world climate action summit में शामिल हुए। उन्होंने 2028 के क्लाइमेट समिट यानी सीओपी 33 भारत में करने का प्रस्ताव रखा। मोदी ने समिट के दौरान ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव लॉन्च किया। इसका मकसद लोगों की हिस्सेदारी के जरिए कार्बन एमिशन को कम करना है। मोदी ने अमीर देशों का नाम लिए बिना उन पर निशाना भी साधा। उन्होंने कहा कि सदियों पहले चंद देशों के किए गई कीमत पूरी दुनिया को चुकानी पड़ रही है। बता दें कि ये एक संयुक्त राष्ट्र के क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर हो रही 28वीं बैठक है। सीओपी का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। ये United Nations Framework Convention on Climate Change में शामिल सदस्यों का सम्मेलन है। इस समय सीओपी में एक सौ बयानवे पार्टीज हैं। सीओपी की पहली बैठक में उन्नीस सौ पचानवे में बर्लिन में हुई थी और 12 दिसंबर तक चलने वाली cop28 summit में दुनिया भर के एक सौ सड़सठ नेता शामिल होंगे। इस दौरान क्लाइमेट चेंज और इसके समाधान के मुद्दों पर चर्चा होगी।